हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की इस वीडियो में हम CTET परीक्षा जो कि 8 जनवरी 2022 यानी कि आज हुई CTET परीक्षा है, इसके प्रथम पाली का मैं आप लोगों के साथ एग्ज़ाम एनालिसिस करने वाली हूँ। और एग्ज़ाम एनालिसिस करने के बाद हम देखेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक से कैसे-कैसे क्वेश्चन पूछे गए और साथ ही साथ जो क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों के साथ मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगी। जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है आपको Pupil teacher नाम से मिल जाएगा और साथ ही साथ मेरा एक डिस्कशन ग्रुप भी है जो कि pupil teacher by Kajal Dhami नाम से आपको मिल जाएगा। आप इन दोनों को सर्च करके आप मुझे वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमारे पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ईवीएस से यहाँ पे शुरुआत करते हैं कि ईवीएस में किस तरीके के प्रश्न यहाँ पे पूछे गए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में दिख रहे होंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है which bird lay eggs on crow nest. यहाँ पे पूछ रखा है कि कौन सी ऐसी चिड़िया है जो कि क्रो के घोंसले में अपने जो अंडे हैं वो दे देती है। तो इसका यहाँ पे आंसर था कोयल। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है ये हमारी एनसीईआरटी की किताब के अंदर में से हमसे पूछा गया है। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, यहाँ पे राइस क्रॉप जब उगाई जाती है, यहाँ पे राइस की जब खेती की जाती है, तब यहाँ पे कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पे ये सेलिब्रेशन किया जाता है इसकी खेती में। तो देखिए इसका यहाँ पे आंसर था मिजोरम। I hope ये दोनों क्वेश्चन आपको क्लियर हुए होंगे। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोगों से पोचमपल्ली से संबंधित यहाँ पे पूछा गया था। तो देखिए ये एक तरीके की फेमस साड़ी होती है और एक राज्य का भी नाम इस तरीके से रखा गया है। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया था कि पोचमपल्ली किस राज्य से संबंधित है। तो ये तेलंगाना राज्य से संबंधित है और इससे रिलेटेड हमारी एनसीईआरटी की किताब में एक पूरा चैप्टर यहाँ पे दे रखा है। अभी तक आपने ये जो तीन क्वेश्चन अभी देखे, ये तीनों क्वेश्चन आपके ये जो हमारी क्लास थर्ड से लेकर क्लास फिफ्थ की ईवीएस की किताब है उसके अंदर हम लोगों को ये चीज़ दे रखी है। यानी कि अगर मैं सीधे तौर पे बोलूँ तो क्वेश्चन जो पूछे गए थे एक मॉडरेट लेवल के यहाँ पे पूछे गए थे। ना आप इसे हार्ड बोल सकते हैं, ना आप इसे बहुत ईजी बोल सकते हैं। अगर आपकी तैयारी अच्छी थी तो एक अच्छे लेवल का पेपर आज पूछा गया। इसके अलावा अगर हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों से यहाँ पे अलबरूनी से संबंधित यहाँ पे पूछा गया था। तो देखिए अलबरूनी से संबंधित ये जो क्वेश्चन पूछा गया था, तो देखिए अलबरूनी जो थे एक ट्रैवलर थे, एक यात्री थे, जो कि कहाँ से आए थे, ये उज़्बेकिस्तान से आए थे। और इन्होंने क्या हमें खास बात बताई, इन्होंने अपनी एक पुस्तक के अंदर, एक किताब के अंदर एक बुक लिखी जिसमें हमारे जो इतिहास के बारे में हमें जानने में मदद मिलती है। और इन्होंने हमारे यहाँ के जो तालाब हैं उनकी खासियत के बारे में बताया कि यदि हमारे यहाँ के लोग यहाँ के लोगों को तालाब बनाते हुए देखेंगे तो वे हैरान रह जाएंगे। तो इस तरीके की बातें हमें पता चली।
एक डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन हमसे यहाँ पे पूछा गया। ये जो डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन हमसे पूछा गया तो देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा लैंग्वेज आपको यहाँ पे इनकम्प्लीट मिलेगी, इसको मैं आपको समझा देती हूँ। यहाँ पे बोल रखा है कि अगर आप अहमदाबाद में स्थित हैं तो अहमदाबाद से आपको अगर दिशा दी जाए तो आपको बताना है कि दिल्ली जो है वो किस दिशा में पड़ेगी। इस तरीके से एक डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन हमसे पूछा गया था और ऐसा ही एक क्वेश्चन हमें एग्जाम्पलर पेपर के अंदर भी दिया गया है। तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी प्रैक्टिस कराई थी कि आपसे दिशा संबंधित, मैप से संबंधित क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है। तो ऐसा एक क्वेश्चन आज के इस सेट में देखने को मिला। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़ें तो देखिए अगला ये जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया, ये हमसे यहाँ पे मिलान मैच the following का पूछा गया, जिसमें हमें लद्दाख हो गए, असम हो गए, मनाली हो गए, राजस्थान हो गए, इनके यहाँ किस तरीके से घर बनाए जाते हैं और किस तरीके के घरों में लोग रहते हैं। असम में देखिए जैसे बारिश बहुत होती है तो बैम्बू के सहारे से जो घर है थोड़ी ऊंचाई में बनाए जाते हैं और लद्दाख में जो घर होते हैं वो दो मंजिला घर बनाए जाते हैं। साथ ही साथ मनाली में जो ठंड बहुत ज़्यादा होती है तो इस तरीके से घर बनाए जाते हैं स्टोन पत्थरों की सहायता से, ताकि जो अंदर है अंदर ठंड कम ला, कम लगे। इसके अलावा यहाँ पे राजस्थान में जो घर है उनकी जो छत होती है वो यहाँ पे मिट्टी और यहाँ पे थोड़ा सा भूसे वगैरह इन सब चीज़ों को मिला के बनाई जाती है ताकि वहाँ पे गर्मी से लोग बच सकें। तो देखिए मैच the following यहाँ पे पूछा गया था हाउसेस से संबंधित। इसके अलावा एक क्वेश्चन हम लोगों को यहाँ पे यूनियन टेरिटरी का देखने को मिला। तो देखिए आपको यहाँ पे केंद्र शासित जो प्रदेश हैं जो भारत के, ये पता होने चाहिए। अगर आपको यूनियन टेरिटरी पता है तो इससे संबंधित आप क्वेश्चन कर सकते हैं। और ऐसा ही एक क्वेश्चन हमसे एक और सेट में पूछा गया था, वो डे तो मुझे याद नहीं है, बट यूनियन टेरिटरी से संबंधित हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए नौ अलग अलग यूनियन टेरिटरी हैं जिनके नाम मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। पहला है अंडमान निकोबार आइलैंड, अगला है चंडीगढ़, अगला है यहाँ पे दादर एंड नागर हवेली, अगला यहाँ पे है दमन एंड द्वीप, अगला है लक्षद्वीप, अगला दिल्ली जो कि भारत की कैपिटल भी है। इसके अलावा पौंडीचेरी, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, ये नौ जो है यहाँ पे हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं यानी कि यूनियन टेरिटरीज हैं। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़े तो और क्या चीज़ें पूछी गई, साथ ही साथ ये जो आप लोगों को पीडीएफ दिख रही है, ये पीडीएफ मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगी। आप ये पीडीएफ देख लीजिएगा, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए। साथ ही साथ कई सारे सेट के अब पेपर हो चुके हैं, यानी कि ऑलमोस्ट कैंडिडेट ऐसे हैं जो अब अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। तो देखिए इससे रिलेटेड मैंने आप लोगों के लिए एक नॉर्मलाइजेशन किस तरीके से हो सकता है CTET के अंदर, इससे संबंधित एक वीडियो आप लोगों के साथ मैंने कल ही शेयर की है।
अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो आप वीडियो सेक्शन में जाइएगा, वीडियो सेक्शन में आपको नॉर्मलाइजेशन से संबंधित यानी कि नॉर्मलाइजेशन CTET में किस तरीके से अपनाया जा सकता है, अपनाया जाएगा भी या नहीं जाएगा, तो इससे संबंधित एक वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। आप उस वीडियो को देखिएगा ताकि आप लोगों को एक अच्छी खासी मदद मिले। साथ ही साथ रिजल्ट कब आएगा, आंसर की कब आएगी, ये सब मैं आप लोगों के साथ जल्दी ही शेयर करूंगी जैसे ही हमें कुछ अपडेट मिल जाए। इसके अलावा अगर हम सीडीपी की बात करें तो देखिए सीडीपी में जो हमारे मोटर कौशल होते हैं यानी कि जो यहाँ पे स्किल्स होते हैं, जो कि ग्रॉस मोटर स्किल जो बड़ी मांसपेशियाँ होती हैं, फाइन मोटर स्किल जो छोटी मांसपेशियाँ होती हैं, इनसे संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। कोलबर्ग की थ्योरी जैसे कि हर सेट में यहाँ पे पूछा जा रहा है, जीन पियाजे, कोलबर्ग, वाइगॉट्स्की, इनसे संबंधित क्वेश्चन आया था। डिसलेक्सिया जो है एक रीडिंग यहाँ पे डिसऑर्डर माना जाता है यानी कि पठन विकार माना जाता है, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया। इसके अलावा N C F N E P 2020 ये तो हर सेट में यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो 8 से 10 क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से पूछे गए। साथ ही साथ जेंडर स्टीरियोटाइप यानी कि जो जेंडर पक्षपात होता है, इससे संबंधित एक क्वेश्चन देखने को मिला। और हावर्ड गार्डनर की जो बहुबुद्धि सिद्धांत है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन गया था। इसके अलावा देखिए जो क्वेश्चन हम लोगों से मैप से संबंधित यहाँ पे पूछा गया था वो क्वेश्चन क्या था एग्जैक्टली, इसको जरा मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था कि अहमदाबाद के सापेक्ष में दिल्ली जो है वो किस दिशा में पड़ेगी। क्वेश्चन क्या था कि अहमदाबाद में अगर आप खड़े हैं तो अहमदाबाद के हिसाब से दिल्ली कौन सी डायरेक्शन में आपकी हो सकती है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर था वो था उत्तर पूर्व दिशा। इसके लिए आपको मैप की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा अगर हम इंग्लिश और हिंदी की बात करें तो देखिए इंग्लिश और हिंदी में पैसेज और पोएम यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप इसे और डिटेल में समझना चाहें कि हम लोगों को क्या चीज़ें पढ़नी है तो जो लैंग्वेज स्किल होती है एल एस आर डब्ल्यू ये छोड़ के मत जाइए। आपके चाहे आप इंग्लिश यहाँ पे कर रहे हैं, चाहे आप हिंदी ले रखा है, चाहे संस्कृत, चाहे उर्दू, आपको हर भाषा में ये भाषा कौशल मिल जाएंगे। इसके अलावा हम लोगों से लैंग्वेज एक्विजिशन और लर्निंग से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। और जो नॉम चॉम्स्की की थ्योरी है इससे संबंधित क्वेश्चन हम लोगों को इंग्लिश और हिंदी में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके साथ साथ अगर आप पैसेज तैयार करना चाह रहे हैं तो पैसेज में आप जो फिगर ऑफ स्पीच होती है यानी कि अलंकार होता है, उसके एक शॉर्ट वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपका ये टॉपिक तैयार हो जाएगा। सिमली, मेटाफोर, ये जो पर्सोनिफिकेशन, ये जितने होते हैं आपके ये तैयार हो जाएंगे। साथ ही साथ हम लोगों से हिंदी में एक प्रत्यय और एक शब्द का यहाँ पे हमें अर्थ ये पूछा गया था, ये जो हमें गद्यांश और काव्यांश पूछे जाते हैं उसके अंदर। I hope ये जो मैंने आप लोगों के साथ एनालिसिस किया है आज का यानी कि 8 जनवरी का आप लोगों को ये पसंद आया होगा और इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए तो आप कह सकते हैं कि एक मॉडरेट लेवल का पेपर आया है। ना आप इसे हार्ड बोल सकते हैं, ना आप इसे बहुत इजी बोल सकते हैं। बहुत इजी उनके लिए नहीं जो पढ़ के गए, जो पढ़ के गए उनके लिए तो वो चीज़ें आसान ही हो जाती हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसके अलावा मैथ्स के क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगी। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.